Hello everyone, आप सभी को फिर से एक बार स्वागत करता हूं मेरे चैनल में। फ्रेंड्स, आप लोग जानते होंगे कि वेस्ट बंगाल में स्टूडेंट के लिए बहुत ही बड़ा एक ब्रेकिंग न्यूज था कुछ दिन पहले। आप लोग जानते हैं कि स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड वेस्ट बंगाल के अंदर बहुत सारा ऐसा स्टूडेंट है जो पैसा के लिए पढ़ाई अधूरा छोड़ देते हैं। तो इसके लिए वेस्ट बंगाल का गवर्नमेंट सभी स्टूडेंट के लिए एक नया स्कीम लॉन्च किया था, जिस स्कीम का नाम था स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड। तो फ्रेंड्स, ऑलरेडी मैंने वीडियो बना दिए हैं कि किस तरह से आप अप्लाई कर सकते हैं, तो उसका अच्छा रिस्पॉन्स है, बहुत सारा कमेंट मेरे पास आया है, तो उसी कमेंट के रिगार्डिंग आज का मेरा वीडियो है। बहुत सारा स्टूडेंट इस तरह का प्रॉब्लम फेस कर रहा है कि क्या उसमें क्या क्राइटेरिया है, कौन सा कैटेगरी चाहिए या कैसे अप्लाई किया जाए, अप्लाई करने के लिए कौन सा क्वालिफाइड, कौन सा कोर्स आपका पहले से रेडी होना चाहिए, अप्लाई करने से कौन कौन डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए, तो इस तरह का बहुत सारा क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स, इस तरह का भी कमेंट मेरे पास आया है, मेरा क्वालिफिकेशन ये है, क्या मैं अप्लाई कर सकता हूं, और अप्लाई करने से जो जो फॉर्मेलिटीज है पूरा फॉर्मेलिटीज मैं बताने वाला हूं इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को जरूर एंड तक देखिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं इस तरह का टेक वीडियो डेली आप लोग लाता हूं जो आपका काम पे आए। आप अगर स्मार्टफोन यूज कर रहे हैं तो आप ही का स्मार्टफोन से ही आप पूरा जानकारी ले सकते हैं। तो पूरा जानकारी मैं देने वाला हूं इस वीडियो के अंदर, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो अभी चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो फ्रेंड्स, जैसे आप देख पा रहे कि मैं वेबसाइट पे चले आया हूं, इसी वेबसाइट के अंदर आपको आना है। वेबसाइट का जो एड्रेस है W B S C C dot W B dot G O V dot I N, इसी वेबसाइट के अंदर आपको आना है। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो भी आपको इसी वेबसाइट के अंदर ही आपको आना होगा। इसी वेबसाइट के अंदर से आप अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो मेरा वीडियो देख सकते हैं, ऑलरेडी किस तरह से आप अप्लाई कर सकते हैं उसका वीडियो दिया हुआ है डिटेल्स। तो यहाँ पे देखिए स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन, इसी ऑप्शन से आपको अप्लाई करना होगा। अप्लाई करने के बाद जब स्टूडेंट लॉगिन, तब ये वाला पेज आपको यूज करना है स्टूडेंट लॉगिन करने के लिए। तो फ्रेंड्स, पूरा डिटेल्स मैं आपको बताने वाला हूं क्या क्या आपका प्रॉब्लम हो रहा है, क्या क्या आपको जानकारी अगर चाहिए तो उसके लिए आप क्या करिएगा, फुल डिटेल्स में देने वाला हूं इस वीडियो के अंदर। तो फ्रेंड्स, how to apply, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दो ट्रेनिंग मैनुअल ऑफ स्टूडेंट है। तो यहाँ पे एक बंगाली लैंग्वेज में है, एक इंग्लिश में है। तो मैं पार्ट बाय पार्ट आप लोगों को दिखाऊंगा। तो ये देखिए बंगाली, पहले बंगाली दिखाता दिखा देता हूँ, इसलिए ये ओनली फॉर बंगाल के लिए सर्विस अवेलेबल है। अगर आप बंगाल का स्टूडेंट है तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो जो यूजर मैनुअल है तो ये मैनुअल देख के भी आप अप्लाई करने में कोई भी अगर दिक्कत हो रहा है तो इसको देख के आप पार्ट बाय पार्ट अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे यहाँ पे डिटेल्स दिया हुआ है, कौन सा आप जो फोटो फोटो दीजिएगा वो कौन सा फॉर्मेट में होना चाहिए, उसका कितना साइज होगा, पूरा डिटेल्स, कलर फोटो है या नॉन कलर, तो पूरा डिटेल्स यहाँ पे दिया हुआ है। आप इसको देख के अप्लाई कर सकते हैं। अगर कोई आपको प्रॉब्लम है तो भी आप यहीं से फुल जानकारी ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स देख देख पा रहे कि यहाँ पे वेबसाइट, यहाँ पे तीन वेबसाइट टोटल दिया हुआ है। एक इस वेबसाइट में भी जाके आप अप्लाई कर सकते हैं, इसमें भी जाके आप अप्लाई कर सकते हैं, और यहाँ पे जो वेबसाइट है इसमें भी जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए ये हो गया बंगाली, ठीक है। तो यहाँ पे अप्लाई का जो फॉर्मेट है ये भी यहाँ पे अवेलेबल है। तो मैं आपको इंग्लिश फॉर्मेट भी एक बार दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे क्लिक करना होगा, क्लिक करने के बाद ही एक पी डी एफ फाइल आपके सामने व्यू हो जाएगा। इसको आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, डाउनलोड करके डिटेल्स देख भी सकते हैं कि किस तरह से अप्लाई करिएगा, कौन कौन पेज आपके सामने आएगा, उसमें क्या क्या फिलअप आपको करना पड़ेगा, फुल डिटेल्स आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो जैसे मैं दिखा दिखाया अभी आपको कि आपका जो कलर फोटो आपको यहाँ पे देना होगा जो पचास के बी के अंदर होगा एंड ट्वेंटी, ठीक है, पचास से बीस के अंदर आपको होना होगा आपका पिक्चर। सिग्नेचर यहाँ पे देखिए पचास से दस के बी के अंदर आपको होना होगा। उसके बाद देखिए गार्जियंस सिग्नेचर भी यहाँ पे दिया हुआ है, उसका भी डिटेल्स दिया हुआ है। आपका आधार कार्ड जो आप अपलोड करिएगा वो पी डी एफ फॉर्मेट में आपको डालना होगा। ये आपको जो फोटो है, सिग्नेचर जो फोटो है वो आपको जे पी जी में डालना है, और आपका जो फोटोग्राफी है, जो पासपोर्ट साइज जो फोटो आपको डालना होगा वो भी जे पी जी फॉर्मेट में ही होना चाहिए। तो यहाँ पे फुल मैनुअल किस तरह से आप अप्लाई करिएगा, उसके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको देना होगा, कौन कौन पेज आपके सामने आएगा, आपको क्या क्या फिलअप करना होगा, कौन सा क्वालिफिकेशन आपको होना चाहिए, फुल डिटेल्स इसमें आपको मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे इसका टोटल जो पेज यहाँ पे है टोटल चौंतीस पेजेस है। आप चौंतीस पेजेस अगर ठीक से देख लीजिएगा तो अप्लाई करने में कोई दिक्कत आपको नहीं होगा। फुल डिटेल्स अगर आप देख लीजिएगा तो अप्लाई आप आराम से कर सकते हैं। तो ऑलरेडी वीडियो मेरा दिया हुआ है अप्लाई का पोजीशन, आप कैसे आप अप्लाई करिएगा, कौन सा वेबसाइट में आपको जाना है, किस तरह से आपको फिलअप करना है अपना फॉर्म, फुल डिटेल्स मेरा ऑलरेडी वीडियो में दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सब कुछ फिलअप करने के बाद आपके सामने एक लॉगिन का सिस्टम आएगा जहां पे आपको स्टूडेंट लॉगिन करना होगा, वो भी आपको यहाँ पे मैं दिखाने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये देखिए, जब आप रजिस्टर कंप्लीट कर दीजिएगा, रजिस्टर कंप्लीट करने के बाद आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर दिया जाएगा, जो नंबर को देके और जो पासवर्ड आप क्रिएट करिएगा वो पासवर्ड देके आपको लॉगिन करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आप डाउन आ जाइएगा, देखिए इस तरह का पेज, इस तरह का पेज आपको शो शो होगा, जहां पे आपको आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर जो है वो नंबर यहाँ पे आपको देना होगा और यहाँ पे जो पासवर्ड है वो डालना होगा और उसके बाद जो कैप्चर है वो डाल के लॉगिन करके वहां से आप लॉगिन करके आप अपना डिटेल्स को चेक कर सकते हैं, लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो वहां से आपको फुल जानकारी आपको मिलेगा यहाँ पे। तो जैसे यहाँ पे देख रहे हैं एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन ये डन, इस तरह का प्रोसेस यहाँ पे शो होगा। जब यहाँ पे ऑल डन होगा तभी आपका एप्लीकेशन सबमिट में होगा और आप इसको ट्रैक भी कर पाइएगा। यहाँ पे देखिए ट्रैकिंग एप्लीकेशन, इसमें आप क्लिक करके आप ट्रैक भी कर सकते हैं एप्लीकेशन। जैसे यहाँ पे देख पा रहे हैं कि एप्लीकेशन सबमिट यहाँ पे पेंडिंग है, तो यहाँ पे होल्डेड है, तो ये सब आपको यहाँ से इजीली चेक कर सकते हैं। तो स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड के लिए रजिस्टर करते समय फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत हो रहा है, कोई एरर आ रहा है, तो आप यहाँ पे एक फ़ोन नंबर है जो बिल्कुल टोल फ्री है और यहाँ पे दो दो मेल आईडी है, आप इस दोनों मेल आईडी और एक फ़ोन नंबर में कांटेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो कैसे लगा है जरूर उनको कमेंट करिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं इस तरह का टेक वीडियो डेली आप लोगों को लाता हूँ जो आपका काम पे आए। Thank you for watching I M R trading video.